अला स्ट्रेंड्स हां वार यू तो आज हमंगेंगे तोब दी और लूपकोद करेंगेग। है तो फ़र्स एटिंग आगई है हमाले पास पत अब जोग को आब यसे तो गहर्में रूस करें पज़एसी करते हैं फिकने आप रिस old क्या वोता है और यह बनता गैसे अमुश के वारे आ चोको प्रिपेर करने का में और है प्रोसेस एं उसका नेम है सैपोनिफिकेशन, सैपोनिफिकेशन के अदर क्या करते हैं, हमारे पास एक कमपांड होता है, या या यू खिया लिजे सबस्टेंस है, जिसका नेम होता है, फैटी असिट। कि आप यह नहीं है फैटी एसिड कि आप जनरली यह समझे ओई है जैसे आप परते ना कार्बोहाइडरेट फैट प्रोटीन लिपिड़ उसी तरह से फैटी एसिड है वह एक आप यूँ कहलेजिए ओइल का पार्ट है क्या है ओईल का पार्ट है या ओईल का एक कमपोनेंट ह यह हैं पूरा यहां पर मैं डिस्कस नहीं कर सकता है आपके नाम यह फैटी एसे तो इतना ज्ञाई तो हम यूज करते हैं किसके नदर सोप को बनानी में सोप को प्रिपेर करने सब्सक्राइब इसकात हम यूज करेंगे, NaOH, यह आप यूज कर सकते हैं KOH, अब NaOH का नेम क्या होता है, तो बोलेंगे Sodium Hydroxide, और KOH का Full Name क्या होता है, बोलेंगे Potassium Hydroxide, ठीक है, इन दोनों को मिला करके हम क्या करेंगे, इनको heat करेंगे इनको गरम करेंगे गरम करते हैं क्या होंगे यह जो sodium है इसके साथ जो आपको sodium दिख रहा है एने दिख रहा है वो sodium किसके साथ जुड़ जाएगा? fatty acid के साथ जुड़ जाएगा और एक salt बना लेगा क्या बना लेगा? सॉल्ट बना लेगा उस सॉल्ट को हम क्या बोलेगे यह हमारा क्या बन गया सोप क्या बन गया सोप प्लस यहां पर एक प्रोड़क्ट रोड़ मनेगा उस प्रोड़क्ट का नाम होगा ग्लिस्रोल क्या नाम है ग्लिस्रोल अब नाम सुना होगा ग्लिस्रोल ग्लिस्रोल तो साथ में यहां पर एक प्रॉड़क हमें मिलेगा सोप का और एक प्रॉड़क मिलेगा हमें ग्लिस्रोल का अब फैटी असिर है तो फैटी असिर की बात करें तो फैटी असिर बने होते हैं किसके कार्बन ऐसित चर्थी आपको क्या दिखेगा है कि इसके अंदर क्या प्रेज़ेंड कार्बन क्या होंगे हाइड्रो आइंड कार्बन कार्बन होंगे हाइड्रोजन के आपको कुछ एटम peng ऑप्चिजन के भी मिलेंगे क्या-क्या होंगे hydrogen होंगे कार्बन होंगे और oxygen के जो anh हो वो मिल करके क्या बनाएंगे fatty acid बनाएंगे के लियर? अब fatty acid की structure की बात करें तो इसमें हम बोलते हैं कि hydrocarbon chain होती है यह आगे हम carbon वाला chapter परड़ींगे उसमें आपको त्वेसे शमदमायेगा कि hydrocarbon की chain कैसे हम discuss करते हैं तो अभी आप थोड़ा सा ध्यान रखेगा कि hydrocarbon की chain होती है hydrocarbon की chain मतलब उसके अंदर carbon hydrogen carbon hydrogen carbon hydrogen इस तरह से आगे जुड़े वे रहते हैं एक दूसरे से इसको हम बोलते है hydrocarbon की chain है तो यहाँ पर hydrocarbon की chain है वो Carbon के नंबर पर depend करती है अब यहाँ पर carbon के नंबर है वो fatty acid के अंदर carbon 12 carbon 12 मतलब की carbon 12 जो carbon के नंबर है वो किसने ट्वैल है यानि 12 carbon present है आपस में जुड़े हुए एक दूसरे से इस तरह से ठीक है यहां पर जो बिच में डेस बनाया हुआ है सेंटर गेंटर आपको दिख रहा है यह डेस है वो बॉन्ड को रिप्रेजेंट करता है किसको रिप्रेजेंट करेगा बॉन्ड को यह बता रहा है कि यह कार्बन है वो इस कार्बन से आपस में जुड़ा हुआ है ठीक है य तो यहां पर बोलते हैं कि कार्बन 12 से लेकर कि आपको कार्बन 18 तक कार्बन 12 से लेकर कार्बन 18 तक कि आपको हाइड्रो कार्बन चेन मिल सकती है तो यहां पर हम बात करें कि आपको कार्बन चेन पर डिपेंड करता है यानि उसके अदर हाइड्रो कार्बन की चेन होती है अब हाइड्रो कार्बन की चेन जैसा भी बताया कि कार्बन की नंबर अलग-अलग हो सकता है तो उस हिसाफ से हम फैटी एसिड का जो नेम है वो भी हम अलग-अलग नेम उसको देगे तो मानी जी उसके अंदर फैटी एसिड के हमारे पास टाइप आते हैं इसे एक फैटी एसिड होता है उसका नेम होता है इस्तियरिक असीड हखरत आइप यृ को तो इन सब के अदर difference क्या है तो बोलेंगे hydrocarbon chain का difference है किसी के अंदर hydrocarbon chain है वो 70 carbon की है किसी के अंदर 50 carbon की chain है किसी के अंदर 12 carbon की chain है तो hydrocarbon की chain का difference है तो इसी का हमने इनका नाम भी क्या रख दिया अलग अलग रख दिया कुछ यह example है किसके example है तो बोलेंगे fatty acid के example है ठीक है fatty acid के type है steric acid, palmitic acid और oleic acid यह तीन app के course के अंदर है steric acid, palmitic acid और oleic acid के लिए अब हम एक general formula बनाते है fatty acid का जिसमें हम जो hydrocarbon की chain होगी उसको हम denote करेंगे R से, किससे denote करेंगे R से R का मतलब यहांपर क्या है hydrocarbon की chain, कि hydrocarbon की chain 12 carbon की chain भी हो सकती है, 13 भी हो सकती है, 15 भी हो सकती है तो हमने एक general बनाती है कि वही कितने है R है R का मतलब वो carbon 12 से लेकर के carbon 18 तक कुछ भी हो सकता है इस R को हम बोलते हैं alkyl क्या बोलेंगे alkyl group ठीक है alkyl group का मतलब क्या है hydrocarbon की chain जो कहां से कहां तक हो सकती है बोलेंगे carbon 12 to carbon 18 तक हो सकती है अब एक general formula की बात करते हैं तो general formula देखे fatty acid का इसको रफ करते हैं यह हमारे पास saponification की reaction है उपर वाली ठीक है इसी इसाब से हम आगे भी soap बनाएंगे तो देखे fatty acid fatty acid का general formula लिख रहे है general formula fatty acid का होता है वो होता है CH2 COOR फिर bond इस तरह से जो आपके line बनाएंगे यह bond को represent कर रही है फिर CH COOR फिर से bond बनाएं CH2 COOR CH2 COOR CHCOOR CH2 COOR ठीक है यह fatty acid का general formula है अब यहां पर जो आर यहां पर जो note किया हुआ है नाइका पर 10 के साथ करा सकती हो या कियो साथ करा सकते हूं यह कपास के साथ करा सकता हूं यहां पर below कि थिटन ले लिए का एफ यहां इन दोनों को साथ मिला करेंगे इसको करेंगे इसको गरम करेंगे जोनोंको तो क्या होगा यहां सी यह वाला जू ग्रूप चाहिए होगा कितने ग्रूप की अंगोगई ग्रूप का नाम किया है आ O. मैं थोड़ा सा इसको rearrange करके लिखा है R C O O R C O O के साथ कौन जुढ जाएगा ये हमारे Na sodium जुढ जाएगा तो sodium की value कितनी हैँ यहाँ पर 3 तो यहाँ पर कितने हैं R C O O 3 तो 3 R C O O से 3 sodium जुढ जाएगे तो हमारे पास जो product बनेगा वो क्या बनेगा 3R C O O N A 3R C O O N A प्लस यहां प्लस यहां लिखना है ठीक है प्लस पीछे क्या बच गया देखो यह बच गया पार्ट क्या बच गया CS2 CH CS2 यह बच गया ठीक है तो पीछे क्या बच गया CS2, CH, CS2 फिर इन तीनों से कौन जुर जाएगा इन तीनों से यह 3 O H जुर जाएगे क्योंकि यहां पर N A बच की कितने मॉल है यह कितने मॉलिक्यूल है बोलेंगे 3 मॉलिक्यूल है इसका मतलब उसके अंदर 3 sodium है और 3 OH है तो 3 sodium तो यहां जुर जुर गए और बाखी बचे 3 OH कहां जुर जुरेंगे तो इन तीनों से 1 KF जुर जाएगे यानि 1 OH यहां जुर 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 जाएगा इस यह वारत जो आपको structure दिख रही है यह structure होती है glycerol की इसकी structure होती है glycerol की तो यहां पर यह equation है fatty acid यह दा fatty acid यह fatty acid की structure है फिर NaoCelo या केoCelo यह हमने ले लिया NaoH इनको गर्ण करेंगे heat देंगे ठीक है यहां पर हमें क्या मिलेगा soap प्लस glycerol तो यह वाला पार्ट है यह वाला पार्ट हो किसका हो गया ग्लिस्रोल की structure होगी और यह जो हमें मिला है R-C-O-O-N-A यह क्या होता है soap क्या होगा यह soap यह soap की structure होती है R-C-O-O-N-A यह होती है soap की structure अब इन soap को देखो mixer के अदर हमें यह भी मिल रहा है और यह भी मिल रहा है तो इन दोनों को हमें क्या करना है separate करना है हमारा जो bowl है bowl के अंदर soap भी है और साथ में क्या है grease roll भी present है तो इन दोनों को हमें क्या करना है separate करना है तो separate करने के लिए हम इसमें कुछ quantity के अंदर add करते है NaCl क्या add करेंगे NaCl sodium chloride को add करेंगे जिस करण क्या होगा कि यह soap है वो आजए चलकर क्या हो जाएगी precipitate हो जाएगी precipitate यह जाएगी option 맛 क्लोरईड को add करेंगे तो यह हो गया इस reaction को हम बोलत है saponification चीक इस process क्या वोलत है आप बात करते हैं कि आप है आप आप नहीं यह क्यों लिए तो सोट्यम और पॉटेशियमॉए यहाँ पर आकर जुड़ेंगे RCWNA ठीक है अब NA की जाएगा यहां पर K भी जुड़ सकता है अगर मैं KOS लिता हूं तो यहां पर SOAP का formula क्या बन जाएगा RCWK यह इसके SOAP का formula बन जाएगा और NA लिया तो यहां पर SOAP का formula क्या बना RCWNA तो जो NA अब इसको हम क्या बोलते हैं fatty acid के sodium और potassium के salt salt of sodium and potassium of fatty acid तो यहां पर sodium या potassium जुड़ेगा तो sodium और potassium के यहां पर quality होती है कि जब इस salt से इस fatty acid से sodium या potassium जुड़ेगा तो वो salt है वो water के अंदर क्या होगा soluble होगा water के अंदर क्या होगा वो soluble होगा water soluble ठीक है लेकिन मा लिजे यहां पर हमने जोड़ दिया RCWO calcium को जोड़ दिया ठीक है अगर मैंने यहां पर calcium hydrocet लिया तो मेरे पास SOAP का formula क्या बनेगा RCWO CA अब यह बना अगर हमारे पास salt बन गया तो यह जब water के अंदर जाएगा तो यह water के अंदर soluble नहीं होगा water in soluble water in soluble ठीक है इस कारण हमने यहां पर क्या लिया है अब इसके जो बनेगे यह यहां पर RCWO CA बने यह दोनों ही क्या होते हैं बार्टर के अंदर हैं इसकार हुori होता है लिया है या पिर क्योज है क्लिए अब यहां पर देख़कर यो क्यों कर आपके घृ緑 के लिया k यह वाला जो सोप होगा वो जएधा क्या होगा, सॉफ्ट होगा, जुरू कि से कमपेन कर रहे हैं, ए Här से टावह एटेम का साबुन मता हैं, उसको पोटेशियाम का साबुन बनाते हैं, वो ज्यादा होगा milligram बनाते हैं, इसका होगा shaving cream में काफी5 होती है तो soft क्यों इसमें sodium की जैए प्रक्रेशिएं की नारचल होती है सोफ्ठ इसका जो shaving cream के receiving जो सब्सक्रीट होती है त्यूंपू कैसे नियदा ऩबॉल दो के लिए अब कुछ आपने कुछ ऐसी सोब होती है जो बढ़ेन होती है पुँछ ऐसी सप्धिए जो ट्रास पिर्ट होती है पुछ एड़ ग्लिसरीन एड करता है ग्लिसरीन है तो जो क्या करता है ग्लिसरीन सुने दिखता है सूर में ट्राइब कर्ति है घ्लियर। यहां प slipping सबस्क्राइब भता है उसका तरह व्डर संदी सुन सदी यहांग रहा प्रसेंट है एक वॉन होता है इन सफ्ट उन्हस्सा है सबस्क linkage और यह सबस्क्राइब मुन हर्डर तो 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 यह उता है अंता है इसको मैंस्कों इसकोम पस्ट हराऊ थरी वाकर है वो टू टाइपस का है aye से फास्ट है वो है सौर्थ वाटर कि और सेकिंड है वो है हार्ड बाकर पीने के लिए पानी जो यूज़ करते हैं वह कौन सा वाटर होता है तो बोलेंगे सॉ घज़ सौर्थ होता है तो अप डेली यूज़ करते हैं डेली यूज करते हैं वो कौन सा वाटर होता है सेफ एज सोफ वाटर होता है खिक है और हाड़ वाटर कौन सा होता है जो सी वाटर होता है और यूज यूज वाला जो आप पाणी पीते हैं वो कौन सा होता है और सी वाटर जो होता है वो कौन सा होता है hard water होता है अब यहां पर यह discuss क्यों कर रहे है क्योंकि जब आप soap को soft water के अंदर mix करोगे जब आप soap को soft water के अंदर mix करोगे तो मैंने यहां पर लिया soap plus मैंने लिया soft water ठीक है तो मेरे पास क्या होगा कि जो soap है वो soft water के अंदर क्या हो जाएगा mix हो जाएगा यह soluble हो जाएगा तो यह क्या होती है soluble होती है ठीक है यानि soap है वो soft water के अंदर गुल जाएगी soluble हो जाएगी देकि जब मैं इसी soap को hard water के अंदर mix करूँगा तो वहाँ पर यह soap है वो इसके अंदर soluble नहीं होगी वो कैसी हो जाएगी insoluble हो जाएगी सोफ लिया और उसको soft water के अंदर mix किया तो उसके अंदर जाग बनेगी सोफ है वो soft water के अंदर soluble हो जाएगी लेकिन hard water के अंदर है वो soap है वो जाग नहीं देगी सौफ नहीं है सोफ पी ठीक है वो हाड वाटर के अंदर सौलिबल नहीं होगी यानि वहाँ पर आपको जाग नहीं बनेंगे यानि वो कैसी होती है इनसौलिबल होती है अब यहाँ पर यह सौलिबल क्यों नहीं होई क्योंकि हाड वाटर के अंदर salt present होते हैं हाड वाटर के अदर क्या प्रजेंट होते हैं salts और salts किसके होते हैं calcium and magnesium calcium and magnesium के salts प्रजेंट होते हैं जब आप soap को इस hard water के अदर dissolve करोगे तो क्या होगा soap के अदर कौन سा किसके salt है तो बोलेगे soap के अंदर sodium या फिर potassium के salt है और हाड बाटर के अंदर किसके हैं तो बोलेंगे कैल स्यमन मैंगी सिनusta तो यहां पर क्या मेंगा है ? जैसे यहाँ आप इसको इसके अंदर mix करोगे सोप को जो कैलशियम या मैंगिने ऑस सुर्ट है वो इसको रिप्लेस कर देंगे यानी आप ने क्या FORC Con कि क्या बना लेगा यह आर सी डबलो सी होता है वो कैसा होता है अभी पीचे डिसक्स किया था wodr in soluble होता है यानि ये disorder के अंदर soluble नहीं होगा आपको ये जहाँ पर जाग नहीं मिलेंगे और soap है वो नीचे precipitate होजाएगी अलग होजाएगी पानी से तो ये कारण होता है कि जो soap होती है वो soft water ke अंदर dissolve हो जाती है यानि soluble होताती है और hard water के अंदर किए इस प्रॉब्लम को धूरा के लिए क्या करते हैं यूज करते हैं कि इसका डिर य diff काल डिर्जेंट का डिर डिर कफाइंड हो ऑ्र हाद वार्टर के लिवाटल गर्ठ्र थो जब और हाड बाटर के अंदर भी डिजोल हो जाएगा तो यह हो गया हमारा सोप का टोपिक हो गया next heading आ रही है डिटरेजेंट अब बात करते हैं डिटरेजेंट तो डिटरेजेंट का chemical structure क्या होती है उसका formula क्या होता है तो यहां पर आपके course के अंदर उसकी preparation की method नहीं है कि डिटरेजेंट को हम कैसे prepare करते हैं सीधा आपके उसके अंदर formula दे रखा है तो डिटरेजेंट के अंदर नॉर्मली हम two types के formula रीड करते हैं फर्स्ट formula होता है उसका नाम होता है sodium कि एलकील इसकी structure की बात करें या इसके chemical formula क्या होता है तो बोलेंगे आर आर को में में क्या बोला था एलकील क्या हो गया आर O SO3 कीक है SO3 minus और Na plus यह इसकी chemical formula होता है sodium alkyl sulfonate का तो एक तो डिटरेजेंट इस टाइर का हो सकता है और एक डिटरेजेंट हो सकता है आपका sodium alkyl benzene sulfonate ठीक है एक डिटरेजेंट है वो इस टाइप का हो सकता है sodium alkyl benzene sulfonate इसकी structure की बात करें तो यह हो गया alkyl उसके बात benzene benzene का formula होता है C6H5 यानि carbon के नंबर कितने है 6 है और hydrogen के नंबर कितने है 5 C6H5 SO3 negative और Na positive यह इसका chemical formula है sodium alkyl benzene sulfonate का यह हो गया sodium alkyl sulfonate यह टू टाइप्स के detergent है वो आपकी होंगे तो hard water में पीछे क्या किया था हमने कि जो sodium था उसको replace कर दिया था कि से calcium से तो यहां पर जब calcium आजाएगा उसको हम बोलेंगे calcium alkyl sulfonate और यहां पर अगर calcium आजाता है तो इसका नाम क्या उदाएगा calcium alkyl benzene sulfonate तो जब यह product बनेगा यह compound बनेगा जैसे माली यहां पर यह वाला compound बन गया hard water के अंदर r o s o 3 minus or c a plus 2 ठीक है यहां पर आप इसको balance करने के लिए charge को balance करने के लिए मैंने इसको यहां से 2 से multiply कर दिया ठीक है तो यह वाला compound बन गया जेकिन यह वाला compound क्या होता है water and soluble होता है water soluble ठीक है उसके अंदर soap के अंदर क्या था जब यह calcium उसे जुड़ दाता है तो वो वाला compound क्या होता है water in soluble दाता है लेकिन detergent के अंदर एक quality होती है कि जब इससे calcium जुड़ जाएगा यह magazine जुड़ जाएगा तब यह क्या होगा water के अंदर Solubal होगा इसी कारण यह हो डिटर्जेंट है वो hard water के अंदर भी work कर सकता है और soft water के अंदर भी work कर सकता है तो यह main quality होती है कि वो soft water में भी काम करेगा और hard water के अंदर भी काम करेगा इस कारण जो soap है वो कम यूज़ाता है और और यह सब daια तो यह तो सब्सक्राइब यर्ट क्या होते क्या होते हैं वह वाडर को पॉलीट करने य Kung ऑने य। नोन ऑन और वाटर इंडसर्च जिसकान क्या होते हैं जो बैक्टिरिया ओठे कहते हैं तक आपके पड़े रहता है जिसकान क्या होता है तो डिट्रेजन क्या होते हैं वाटर पॉलिटेंड यह अप अब बात करते हैं कि डिट्रेजेंट के अंदर कुछ केमिकल्स भी मिला जाते हैं कुछ और केमिकल्स इसके अंदर मिला जाते हैं जैसे की बात करें इसको रफ कर देते हैं कुछ और केमिकल्स मिला जाते हैं डिट्रेजेंट के अंदर जैसे की इन और्गनिक in organic phosphate in organic phosphate second number for sodium ferroxy borate and third number for athana fluorocent material fluorocent material यह कुछ chemical आपको detergent के अंदर add कि रते हैं तो यह जो chemicals add करते हैं यह सारे के सारे क्या होते हैं water को pollute करने वाले होते हैं water pollutants water को pollute करने वाले होते हैं ठीक है और साथ में यहां पर जो bacteria काम करते हैं आपको पता होगा कि कुछ bacteria है वो हमारे लिए beneficial होते हैं आपके पास माली जेट बोटी है और डेट बोटी को आपने क्या किया जमीन के अंदर खड़ा खोदके उसको धग दिया soil से तो कुछ समय के बाद अगर आओगे साल-दो-साल के बाद आओगे तो वहां पर आपको क्या मिलेगी dead body नहीं मिलेगी क्या मिलेगा केवर और गेवर उसका skeleton मिलेगा है ना तो बाकि जो dead body है वो का गई तो dead body को क्या किया bacteria और जो fungus जो soil के अंदर होते हैं उसने क्या किया उसको digest कर दिया या कई उसको डाइकेस कर लिया तो यह होता है कि जो बाइओ जबन्ल वीडिक्रद होते हैं जैसे हमारा बॉडि हमारी क्या है इसको सकता है लेकिन कुछ ऐसे जिस से तो डिटेजन्ट कैसा होता है नोन बायोडिकाड़ेबर होता है यानि अगर आप इसको इसका जो पाउच है या उसकी जो भी है अगर आपने उसको सोईल के अंदर डाला और कुछ समय बात आओगे तो वह वैसा का वैसा आपको देखेगा जैसे पॉलिथीन है तो पॉलिथीन को आप सोईल से डगतो रखतो तो कितने भी सालों बात आजओ तो आपको वैसी की वैसी मिलेगी है ना क्यों क्योंकि वह नोन और डित्रेजंट तो आने का है, यह तो हम ने बात की इन्हें कोन करेंगा, वहाँ इक इस ट्रॉक्चर को ड्रोग करेंगे, उस इस्ट्रेक्चर का नाम होगा, मिसेल, क्या नया है, मिसेल, तो हम हैं आप मिसेल आप अब बात करते हैं कि मिसेल का formation कैसे होता है तो सबसे बेरे देखें हमारे पास है यह सोप की structure सोप का chemical formula तो सोप का chemical formula क्या होता है पीछे लिखा था भी आर सी डबलो एने ठीक है तो यहां पर आर रहे वो कितना भी हो सकता है कंचा कारभन 12 हो सकते हैं कारभन 13 हो सकते हैं कारभन 18 तक हो सकता हु तो यहां पर हम जो एक्जम्पल ले रहे हैं gepल कि सोडियम इस्टेरियें का सोडियम इस्टेरियट की जो सौप होती है उसमें कारबन की वेलों कितनी होती है 17 तो यहां पर हम बात करेंगे सोडियम इस्टेरियट सौल्ट वाले सौप की तो मैंने लिखा C17 H35 C00NA ठीक है C00NA C00NA C17 H35 C00NA अब यह एक कारबन है वो 4 हाइड्रोजन से अटेच होता है कितने 4 हाइड्रोजन से अटेच हो सकता है अब इसके स्ट्रक्चर की सारी बात है वो हम कारबन की वाले चेप्टर के अंदर करेंगे कि यहां पर H35 ही क्यों है तो वो हम carbon वाले chapter से करेंगे यहाँ पर आपको इसकी structure समझने की ज़रूत नहीं है यहाँ आपको इतना जानटना इसका formula क्या होता है C17, H35, C00- और Na+, यह है इसकी soap का proper formula अब जैसे ही आप इसको water के अंदर dissolve करोगे water कौन सा है? अब ही हम जो water ले रहे है वो soft water है क्योंकि हम बात कर रहे है soap की तो हमने जो water लिया है वो कौन सा water है? soft water है तो जैसे ही आप water के अंदर इसको dissolve करोगे यह हो जाएगा ionized ionized मतलब तूट जाएगा plus अलग हो जाएगा और minus है वो अलग हो जाएगा तो c17, s35, c00, minus, plus, na, plus तो plus वाला item है वो अलग हो गया और minus वाला item है वो अलग हो गया तो यह हमारे पास बन्च गया c17, s35, c00, minus के लिए अब यह इस वाले पार्ट को हम बोलते हैं hydrocarbon क्या बोलेंगे इसको hydrocarbon ही क्योंकि इसके अंदर hydrogen है और carbon है तो इस वाले पार्ट को हम बोलते हैं hydrocarbon chain hydrocarbon chain इसके इसके अंदर देखो क्या क्या है carbon है और hydrogen है इसको क्या नाम दिया है hydrocarbon chain अब यह जो hydrocarbon chain होती है यह होती है इसकी structure को हम इस तरह से slow करते हैं देखिए कैसे ऐसे जो hydrocarbon chain है उसकी structure को इस तरह से slow करना है क्लियर ये बड़ा जो जिगजग like structure दिखाई दे रही आपको ये क्या है तो बोलेंगे hydrocarbon chain है hydrocarbon chain ठीक है hydrocarbon chain ये कैसी होती है इस पर आपको कोई charge दिख रहा है क्या कोई भी charge दिख रहा है इसको हम बोलते है non-polar क्या बोलते है non-polar ठीक है और ये कैसी होती है properties की कैसी होती है तो properties की होती है hydrophobic hydrophobic ठीक है hydrophobic मिंस ये water से दूर हटेगी water से यह आप यूंगे है water के अंदर insolubal होगी और जो oil वाला पार्ट होगा या fat वाला पार्ट होगा उसके अंदर यह क्या होगा इसको हम क्या बोलते हैं यह कैसा था नॉन पॉलर इस पर आपको चार्ज दिख रहा है एक माइनस है इस दिए इसको क्या बोलते हैं पॉलर और यह कैसा होता है तो बोलेंगे हाइड्रोफिलिक हाइड्रोफिलिक ठीक है हाइड्रोफिलिक मिन्स यह वाटर के अंदर सॉलिबल होगा लेकिन fat के अंदर या oil के अंदर है वो सॉलिबल नहीं होगा अब इस वाले पार्ट को बोला गया है है ठीक है इस वाले पार्ट को क्या बोला गया है है यह इस structure का क्या है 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 और यह क पुरा नाम क्या बोलेंगे, polar head और non-polar tail, polar head और non-polar tail, यह होगी इसकी structure, थोड़ा सा यहां पर ज्यान देना, कि यह बादा जो पार्ट है, वो कैसा होता है, hydrophobic और यह बादा पार्ट होता है, hydrophilic, phobic मिन्स, water के अंदर insoluble, fat में soluble, यह इसका उल्टा, water में soluble और fat में insoluble clear, तो यह होगी इसकी structure, अब यहां पर होता है क्या देखो, जो हमारे cloth होते हैं, जो गंदे होता है, cloth, उस गंदे में normally क्या होता है, जो normally जो dust होती है, वो chip के होती है, ठीक है, dust है, वो उस cloth से attach होती है, और dust जो attach होती है, वो कही न कहीं, उसके अंदर एक part होता है, वो होता का ट्रूंट है है किर दिए जो कपड़े हमारे गंदे होते हैं कि कै इससे तो बनोते हैं ऐसे जो भी धर पार्टिकल या जो भी खराब चीज़ें वह उसके जिपाग जाती है लिए टूटे का C70-35CW मायनस के अंदर फिर इसकी structure बनेगी सी थी तिक है एस इस टाइप के structure बनेगी इसमें दो पार्ट है एक नॉन पोलर टेल और एक है polar head non-polar tail है वो कैसा है hydrophobic और polar tail है हो कैसा है hydrophilic आप यहाँ पर इसकी structure बनाते हैं पुरी इसको रफ कर दितें मुट्रूट कीुट बाट के इंदर आप किया करोगे आप उस क्लोथ को डालोगे जिस जो क्लोथ है वो गंदा है ठीक करो का अब ठीक हिस्त भी डपर चपके वे या फिर कोई कोई भी गंदगी जो चिपकी हुए है उसके रप पुछ पार्ट क्या है ऐल का है तो ऑईल का पार्ट है यह मालीजीये वह ओईल की एक ड्रॉप है ठीक है ऑईल की ड्रॉप कि अजियों वह उसे अचिए अब में आप होगी अब तो फैट के अंदर सॉलिबल को होटा है टेल वाला पार्ट की हैड वाला पार्ट तो फैट के अंदर सॉलिबर होता है वो होता है टेल वाला पार्ट तो टेल वाला पार्ट किसे जुड़ेगा ओल से और जो हैड वाला पार्ट होगा ठीक है हैड को मैं इस तरह से दिखा रहा हूँ इसका मतलगा यह C double minus तो head वाला part है वो किसे जुड़ेगा water से ये water है तो tail जुड़ेगा किसे oil से और head वाला part जुड़ेगा किसे water से अब ये वाला जो part है वो आपस में क्या होगा attract तो आपस में attract होगा तो ये वाला part है वो pull होगा, उपर की तरफ खीचेगा, pull होगा, और ये क्या है, cloth, ठीक है, तो जैसे ही ये उपर की तरफ pull होगा, तो pull होगा, तो साथ में इसकी जो air drop है, जो इसकी oil की drop है, वो की साथ में क्या होजाएगी, इस cloth से pull होजाएगी, यानि cloth से और oil की drop है, वापस में क्या हैं गिसका सौप पाप का वाटर के péri Опहना बहुत सारे चाहरे मयानुदूर्ए होता है तो वह क्वा生cs जूइ ड्रोप है उसको चारो तफ से गेह लेता हैं तो चारो तरफ से इसको cover कर लेता है तो चारो तरफ से जब cover कर लेंगे मालिश जए ये अमारे पास oil की drop है और इसको जो soap के जो molecule है उसने चारो तरफ से cover कर लिया इस तरह से ये इसका tail और ये इसके head ठीक है और ये क्या है oil की drop तो इस तरह की एक spherical structure बनती है ठीक है और इन सब पर charge क्या है negative तो negative charge होगा तो ये आपस में एक दूसरे को क्या करेंगे रिपेल भी करेंगे तो रिपेल करेंगे इसका मतलब इसका यहाँ पर precipitate नहीं होगे ठीक है एक दूसरे से attached नहीं होगे ये आपस में खुले खुले भी रहेंगे जैसे भी बनाया वाना वैसे वैसे रहेंगे क्यों क्योंकि माइनस और माइनस एक दूसरे को क्या करेंगे रिपेल करेंगे सब पर charge क्या है minus ठीक है minus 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 तो एक दूसरे को आपस में रिपेल करते रहेंगे जिसकान क्या होगा एक दूसरे से आपस में precipitate नहीं होगे अगर ये आपस में अटेक होकर के चिपक गए तो चिपकते ही क्या होगा ये वाटर के अंदर नीचे क्या हो जाएंगे एक ये प्रेसिपिटेट होना स्टाट हो जाएंगे साबबन तो प्रेसिपिटेट नहीं होता है साबबन अब क्या होगा बाहर की तरफ क्या होगे अपनी तरफ होगे तो ये सारे वो भी बाहर की तरफ क्या होगी पुल होगी यानि लगातार पुल होता रहेगा होता रहेगा तो एक टाइम में साएगा तब यह ओईल की ड्रोप है वो क्लोथ से क्या हो जाएगी सेप्रेट हो जाएगी और जो क्लोथ है वो हमारा क्या हो जाएगा क्लीन हो जाएगा किया होजाएगा ग्लोफ क्लीन तो इस दरब से काम करता है ये तो अब ये जो स्ट्रक्टर बनी है इस्ट्रक्टर को हम बोलते हैं मिसेड क्या बलते हैं मिसेड तो ये एसाथ से बर्लक कौन? Soap और Detre Z, मिसेल फॉर्मेशन से, इसमें जो टैल है वो इस से जुड़ेगी, ओईल वाले पार्ट से जुड़ेगी, फैट से जुड़ेगी, और जो हैड है, या फिर CWO माइनस वाला पार्ट है, वो किसे जुड़ेगा, बाटर से जुड़ेगा, क्यों? क्योंकि वो इसे के साथ आपका जो चैप्टर है, वो भी हो गया, कम्प्लीट, जो हमने स्टाड किया था, फाइफ नुमर चैप्टर, केमिस्ट्री, इनेविडे लाइफ, वो आज इस वीडियो के अंदर, खतम हो गया है, एंड हो गया है, तो, आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा, कोई भी आपके डाउट है, तो आप कमेंट मुसे पूछ सकते हैं, कमेंट में आप टाइप करिए, कुछ भी आपको पूछ रहा हो, तो मैं उसका अंसर दे दूँगा, तो नेक्स वीडियो के अंदर, नेक्स लेशन को स्टार करेंगे, अराम से घर पे देखते रहिए, तो मिलता हूँ नेक्स वीडियो में,